नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं jyotish zara hatke, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend। पितृऋण का ऐसा लक्षण कभी सोचा भी ना होगा कि पितृ प्रकोप इस प्रकार से भी हमारे समक्ष उपस्थित हो सकता है। प्रिय मित्रों, हमारा यह शरीर पितरों के आशीर्वाद का परिचायक है। उनके आशीर्वाद से ही यह शरीर हमें प्राप्त होता है। उनके आशीर्वाद के द्वारा ही हम इस शरीर को धारण कर पाते हैं। वो पीढ़ी दर पीढ़ी चलता चला आता है और हमारे पिता आते हैं और हमारे पिता के सहारे हम इस पृथ्वी पर आ जाते हैं। कई बार इधर-उधर के कारणों के चलते किसी न किसी वजह से हमारे इस शरीर में मस्तिष्कीय बीमारी जन्म ले लेती है, जिसे आंग्ल भाषा में अलग-अलग नाम देते हैं, ओसीडी, डिप्रेशन आदि इत्यादि। हमारा हमसे, हमारा हमसे कंट्रोल हटना यह प्रेत प्लस पितृबाधा का परिचायक है। पितृ ही प्रेत है, पितृ ही प्रेत है, बस वो पीड़ित होते हैं, उनके अंदर पीड़ाएं होती हैं, उन्हें तृप्ति की दरकार होती है, लेकिन हम उनकी, उनकी सीमाएं हैं, वो चूंकि परालौकिक हो चुके, अब, अब उनकी शरीर इस पृथ्वी पर नहीं है, माध्यम नहीं है, निमित्त नहीं है, वो हम, हमसे याचना चाह मतलब करते हैं, मांगते हैं कि उन्हें मोक्ष दिया जाए, और हम उधर ध्यान नहीं देते अपने भोग के चलते। हमारा भोग आगे आगे चलता है, इसलिए हमारा ध्यान उधर नहीं जाता।
भोग माने दुख उठाने की कारण, किस वजह से हम दुख उठाएंगे। दसम से दसम भाव होता है सप्तम। अब एंगल लीजिए और चैलेंज कर रहा है संतोष संतोषी आपका AstroFriend. भाई साहब ये एंगल कोई माई का लाल ज्योतिषी ठोक के बोलते हैं नहीं दिखा सकता। दसम से दसम सेवेंथ हाउस, सप्तम भाव, और इसी के दोनों द्वितीय और द्वादश हमारे जीवन में दुख, कष्ट, चिंता, परेशानी आदि इत्यादि का जनक है। ये पितरों के दोनों हाथ हैं। एंगल देखिएगा, एक बायां और एक दाहिना। अष्टम भाव दाहिना हाथ है जो मृत्यु देता है, जो हमें भी पितृ बनाता है। पितृ का बैंक बैलेंस है। एंगल देखिए, उछल के ताली बजाइए, कोई माई का लाल बता दे। अब तो मन नहीं करता है कि सब आपको दे, इतनी गहरी चीज है ये जो मैं दे रहा हूं। अष्टम भाव हमारे पितरों का दाहिना हाथ है और छठा भाव हमारे पितरों का बायां हाथ है। इन दोनों भाव की पीड़ा, दुख, कर्ज, बीमारी, शत्रुता और अंततोगत्वा मृत्यु। अगर ये भाव आपका पीड़ित है तो आपके पितर आपसे सुपर पीड़ित हैं और भाई साहब आपको पटकेंगे जरूर। और 6-8 का संबंध ही आपको डिप्रेशन में ले जाता है, मानसिक अवसाद ले जाता है। अर्थात ये पूरी तरह से पितृ प्रकोप पे आधारित है, पूरी तरह से पितृ प्रकोप पे आधारित है। अब इसके इलाज की व्यवस्था क्या है, देखिए। आप जड़ में नहीं जाते, ये विडंबना है। अगर जड़ में जाएं तो इलाज बहुत सहज है। आप का भी दोष क्या ही बोलूं मैं, आप चक्करों में पड़ जाते हैं, गेरुआ कपड़ा पहन के साले जो लुटेरे बैठे हैं चारों तरफ, जिनको सिर्फ आपके पैसे से मतलब है, ना कि आपके कल्याण से। प्रिय मित्रों, पूरी पृथ्वी पर सिर्फ गया जी एक ऐसा जगह है जहां पितृ शांति होता है।
बाकी कहीं भी आप भटक लीजिए, मैं खुला चैलेंज करता हूं कि ब्रह्मांड में कहीं पर भी आप पिंडदान करवाइए, पितृ ऋण उसके बाद आने वाली पीढ़ी में मिलना तय है। लेकिन अगर गया जी में आपने करवा लिया तो आपके आपके बच्चों की कुंडली में छः आठ की पीड़ा और सूर्य की पीड़ा नहीं मिल सकती, नहीं मिल सकती, मतलब नहीं मिल सकती। तो अगर आपका बच्चा, आपका बेटा, आपकी बेटी डिप्रेशन में जाती है, जाता है, आप प्लीज़ एक बार उसकी कुंडली तुरंत दिखवा लीजिए। बड़ी बात है ये, क्योंकि ये एक सिम्टम होता है आने वाले समय में सुसाइड करने का। इसका लास्ट परिणति मैंने क्या कहा, अष्टम भाव, ये भी पितरों का ही है, ये पितरों का बैंक बैलेंस है, सप्तम से द्वितीय। सप्तम भाव हमारे दादा का होता है, दसम पिता का, दसम से दसम, पिता से पिता, पितर दादा, चारों केंद्र तो पितरों पर, पितरों का ही कब्जा है, चारों केंद्र पितर है। और केंद्र का बल क्या होता है ज्योतिष शास्त्र में, ये आपको अब भाई सीधी सी बात, आत्मा वही है, आत्मा गई, शरीर शरीर मिट्टी है, दस घंटे में सड़ जाती शरीर, अंदर की चैतन्यता है पितृ। तो अगर आपके बेटा बेटी के अंदर, आपके अंदर, आपकी पत्नी पति के अंदर इस प्रकार का दोष है तो आप लोगों से प्रार्थना है, समय अभी शेष है, हमारे कार्यालय के दिए गए नंबर nine three five four six one nine two five zero पर आचार्य शिवम मिश्रा से तुरंत पितृ शांति महायज्ञ के विषय में बात करें। आने वाले 26 सितंबर से 2 अक्टूबर हम इसका आयोजन कर रहे हैं और आप देखेंगे संपूर्ण विधि, आपके रहने खाने की व्यवस्था, भागवत का पाठ शाम को चार से सात, सारी व्यवस्था एक साथ है। 26 सितंबर से 2 अक्टूबर आप आ सकते हैं, आप बिना आए भी भाग ले सकते हैं। सारी व्यवस्थाएं हैं, सारी विधियां हैं, आप देख लीजिए कैसे क्या करना है। अपॉइंटमेंट जरूर ले लीजिएगा। हम जिन शहरों में आ रहे हैं वो शहर नीचे लिखा हुआ है, जिसमें से सत्ताईस अट्ठाईस जुलाई देहरादून, उनतीस तीस जुलाई चंडीगढ़ और फिर तीन चार पाँच अगस्त को जयपुर और उन्नीस जो है उन्नीस को तो रक्षाबंधन है, उसके बाद बनारस आ रहे हैं, इक्कीस बाईस तेईस से संभवतः, देख लीजिए। गुवाहाटी सबसे पहली चीज़ तो गुवाहाटी आ रहे हैं, माँ कामाख्या के दर्शन भी होंगे, माई बुलाएंगी तो। दस ग्यारह बारह अगस्त गुवाहाटी, अपॉइंटमेंट चल रहा है, बुकिंग करा लीजिए। जय पितृदेव, ओम नमः शिवाय।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।